राह संघर्ष की जो चलता है वही संसार बदलता है। जिसने रातों से है जंग जीती, सुबह सूरज बनकर वही चमकता है। तो आप सबका वेलकम है आज के हमारे इस नए शो में। यह है हमारा CSIR NET अचीवर्स का शो एंड इस शो में हम बहुत सारे ऐसे CSIR NET के अचीवर्स से मिलेंगे जिन्होंने CSIR NET exams को क्वालिफाई किया है। तो आज हमारे साथ बैठे Debaditya चक्रवर्ती एंड ये भी हमारे IFAS के जोधपुर क्लासरूम के स्टूडेंट है एंड Debaditya ने भी इस CSIR exams को बहुत अच्छी रैंक से क्वालिफाई किया है। तो सबसे पहले आप सबका एंड Debaditya आपका भी स्वागत है इस हमारे नए शो में CSIR NET achievers.
Thank you sir.
And दूसरा कि हम सब IFAS फैमिली की तरफ से आपको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस कि आपने इतना अच्छा रिजल्ट आया और आपका इतना अच्छा सिलेक्शन हुआ इस CSIR exam में।
Thank you sir, thank you very much.
तो आज हम बहुत सारी बातें करेंगे और आज हम सारे स्टूडेंट, जैसे आपके बहुत सारे डाउट्स हैं और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं कि जिनको बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं, बहुत सारी तकलीफें आती हैं जब वो एग्जाम्स की प्रिपरेशन करते हैं, जैसे CSIR exam, DBT exam, GATE exam, BARC exam. तो ये जो एग्जाम्स होते हैं इनका प्रिपरेशन कैसे करें एंड इसके लिए किस तरह से स्ट्रेटजी यूज करें, खुद को हमेशा कैसे मोटिवेट रखें, कंसिस्टेंसी को कैसे मेंटेन करें, क्वेश्चंस की किस तरह से प्रैक्टिस करें, इन सब क्वेश्चंस और इन सब क्वेश्चंस के आंसर्स हम Debaditya से जानेंगे। तो सबसे पहले मैं इंट्रोड्यूस करता हूं कि Debaditya चक्रवर्ती, ये इन्होंने बीएससी और एमएससी जूलॉजी सब्जेक्ट में किए और Debaditya वर्धमान से, और इन्होंने जो एमएससी की है ये एमएससी जूलॉजी में की हुई है। अब सबसे पहला क्वेश्चन मेरा ये है कि Debaditya, कि ये जो exam था CSIR का exam, CSIR NET June 2024 का, बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे थे कि ये बहुत डिफिकल्ट exam था और इस exam में बहुत बड़े क्वेश्चन पूछे थे, बहुत अप्लाइड क्वेश्चन पूछे थे। तो मैं सबसे पहले ये जानना चाहूंगा कि आपको ये exam का पेपर कैसे लगा, सिंपल था, मॉडरेट था या बहुत डिफिकल्ट था?
सर मुझे तो ये exam थोड़ा मॉडरेट से टफ के बीच में लगा, क्योंकि पार्ट सी में जो क्वेश्चंस आए थे वो सारे अप्लाइड टाइप के थे।
ओके। हम्म हम्म
तो अप्लाइड टाइप का क्वेश्चंस बहुत टाइम कंज्यूमिंग होता है, तो इसीलिए अप्लाइड क्वेश्चंस करते करते पार्ट सी में बहुत टाइम गया, दो से ढाई घंटा ऑलमोस्ट चला गया।
हम्म
तो इसके लिए पार्ट बी के लिए टाइम नहीं बचा, तो बी के लिए तीस या चालीस मिनट बचा हुआ था, तो वो करते करते टाइम चला गया मेरा।
हम्म।
तो तीस क्वेश्चन ही मैं बी पार्ट में कर पाया था, तब तक टाइम ख़त्म हो गया था।
अच्छा, तो देखिए इनको भी मतलब Debaditya को भी ये पेपर जो है वो मॉडरेट से टफ लगा।
यस सर।
और वैसे CSIR NET का मॉर्निंग शिफ्ट का भी पेपर और इवनिंग शिफ्ट का भी पेपर, ये दोनों भी पेपर थोड़े टफ पेपर ही थे। बस मॉर्निंग शिफ्ट में बी पार्ट थोड़ा सा इजी था और इवनिंग शिफ्ट में बी एंड सी पार्ट थोड़े से टफ थे।
यस।
तो Debaditya, आपने कौन से शिफ्ट में पेपर दिया था?
मैंने तो सर फर्स्ट शिफ्ट में।
मॉर्निंग शिफ्ट में पेपर दिया था। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि जो सब स्टूडेंट आपसे पूछना चाहते हैं कि Debaditya, आपका इस exam में इतना अच्छा सिलेक्शन हुआ, तो आपने इस एग्जाम्स के लिए किस तरह से प्रिपरेशन किया, आपकी strategy क्या थी?
मैं तो सर डेली दो क्लास होते थे वो लगाता था, उसके बाद एक या आधा घंटा मैंने रेस्ट ले लिया और उसके बाद मैंने जो पढ़ाया गया था दो क्लास में वो रिवीजन कर लेता था।
हम्म हम्म हम्म
उसके बाद नेक्स्ट डे सुबह पे अगर हो पाए तो थोड़ा क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेता था, नहीं हो पाए तो ये रूटीन मैं कंटिन्यू करता था।
हम्म। अच्छा, तो मतलब आप क्लासरूम के क्लासेस बहुत अच्छे से करते थे।
हाँ। यस सर।
क्लासरूम के क्लासेस में जितना पढ़ाया जाता था वो सारा आप अच्छे से अंडरस्टैंड करते थे और आप घर पे जाके भी सारे टॉपिक्स की अच्छे से रिवीजन करते थे और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते थे।
यस सर. हाँ सर।
यस, तो ऐसा कहते हैं कि मेहनत इतनी खामोशी से करो कि सफलता शोर मचा दे। तो Debaditya, मेहनत जो आपने की और उसका ही ये रिजल्ट है कि आपने बहुत सारे मेहनत खामोशी से की है, बट अभी वो सफलता शोर मचा रही है। तो आपको क्या लगता है कि बाकी स्टूडेंट्स को कितनी मेहनत करनी पड़ेगी, उनको किस तरह से मेहनत करनी होगी, किस तरह से प्रिपरेशन करना होगा ताकि जैसे आपका रिजल्ट आया उनका भी इससे भी बहुत अच्छा रिजल्ट आ जाए या बहुत आ, उनका भी वो भी सक्सेसफुल हो जाए।
यस सर.
तो उनको किस तरह से मेहनत करनी चाहिए?
मुझे तो लगता है मिनिमम छः महीने तो ये C S I J R F के लिए देना ही चाहिए, क्योंकि कोई चाहे तो डेडिकेटेडली डिटरमाइंडली अगर स्टडी करे तो छः महीना उसके लिए इनफ है कि वो अच्छे रैंक से क्वालिफाई कर पाए।
हाँ। हम्म
तो अगर किसी का भी नहीं हुआ सिलेक्शन तो वो नेक्स्ट टाइम ट्राई कर सकते हैं, होप नहीं छोड़ना चाहिए।
यस
और hard work is the best way, मतलब इसका कोई शॉर्टकट नहीं है कि वो शॉर्टकट से या फिर पच्चीस दिन में तीस दिन में उसका सिलेक्शन हो जाए, ऐसा मुझे नहीं लगता।
हम्म
तो एक अच्छा खासा मेहनत ज़रूरी होता है इस exam के लिए।
यस, तो ये बात मुझे बहुत अच्छी लगी Debaditya, मैं रिपीट कर रहा हूँ कि हार्डवर्क करना ही होगा और सक्सेस का कोई शॉर्टकट नहीं होता। ये बहुत अच्छी बात है।
यस
तो आप सब लोग याद रखिए कि मेहनत बहुत करनी पड़ेगी आपको, मेहनत टॉपिक को समझने में करनी पड़ेगी, क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करने में करनी पड़ेगी, एज वेल एज रिविजन्स को मैनेज करने में, कि Revisions करने में भी आपको बहुत मेहनत लगेगी।
Yes sir.
अब इसके साथ साथ हम सब का एक ही क्वेश्चन है कि जब हम मेहनत करते, मेहनत तो सब लोग करते, सारे स्टूडेंट्स प्रिपरेशन कर रहे हैं, <clears throat> नोट्स की रिवीजन कर रहे हैं, क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो आपने सबसे ज्यादा प्रिपरेशन करते समय क्या नोट्स रीडिंग किया था, क्वेश्चन प्रैक्टिस की थी, या आपने किस तरह से मेहनत की थी? मतलब स्पेशल अगर आप उनको गाइड करना चाहिए कि स्टूडेंट ने किस तरह से टॉपिक को अंडरस्टैंड करना चाहिए exam पॉइंट ऑफ व्यू से, ताकि उनका भी exam में सिलेक्शन हो जाए, तो आप क्या उनको बताओगे?
Sir मैंने सर एक टॉपिक से क्या क्या सब टॉपिक्स होता था ये पहले सोच लिया था, और उसमें भी मुझे क्या क्या करना है या इम्पोर्टेंट क्या क्या है ये पहले देख लिया था।
हम्म हम्म।
और उसके बाद मैंने ये सोचा था कि मेरा जैसा भी हो प्रिपरेशन, लेकिन वो सब टॉपिक्स का कंसेप्ट मेरा क्लियर हो।
हम्म।
तो कंसेप्ट क्लियर करने में मैं ज़्यादा ध्यान दिया। तो कंसेप्ट क्लियर होने के बाद मैं थोड़ा बहुत अगर हो पाए तो मैं क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लिया था, नहीं हो पाए तो वो बाद में मैं कभी कभी मैनेज कर लेता था कि क्वेश्चंस कर लूँ, एक आधा देख लूँ, ऐसे कर लेता था।
हम्म। हम्म। हाँ। अच्छा, तो आप पहले टॉपिक को अंडरस्टैंड करते थे क्लास में एज वेल एज घर पे जाके, फिर उसके बाद में इस टॉपिक को अप्लाइड वे से सोचते थे और फिर उन अप्लाइड वेज को आप क्वेश्चंस पे अप्लाई करते थे और देखते थे कि क्वेश्चंस में जो इंफॉर्मेशन पूछी है क्या उसके अकॉर्डिंग मेरे जो नॉलेज है उससे क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है क्या, सही है।
हम्म। Yes sir. Yes sir.
तो ये सबसे बेस्ट वे होता है वैसे कि जैसे Debaditya है या बहुत सारे सक्सेसफुल स्टूडेंट ऐसे ही करते हैं कि लर्न करना और फिर उसको अप्लाई करना। डिफरेंट क्वेश्चंस को एप्लीकेशन बेस अगर आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो आपको कंसेप्ट अलग अलग वे से वो सॉल्व हो जाता है। बहुत सारे स्टूडेंट का एक प्रॉब्लम होता है और वो प्रॉब्लम है time management. तो क्या आपने भी टाइम टेबल बनाया था क्या?
Yes sir, time table तो मैंने बहुत बनाया था लेकिन फॉलो बहुत कम ही हो पाया था।
<laughs>
मैं कोशिश करता था कि कुछ कुछ टाइम टेबल फॉलो हो जाए, तो वो एक दो दिन ही फॉलो हो पाता था, उसके बाद वो छूट जाता था।
हम्म। अच्छा। अच्छा, तो सारे स्टूडेंट टाइम टेबल बनाते थे, तो Debaditya में भी टाइम टेबल बनाया था, बस फॉलो नहीं किया था वो बात अलग है।
यस सर। वो अलग बात है।
<laughs> बस टाइम टेबल तो सब लोग बनाते हैं।
यस।
तो टाइम टेबल फॉलो क्यों नहीं होता था, आपको क्या लगता है कि उसका रीजन क्या है?
क्योंकि मतलब हम जब बहुत ज़्यादा डीमोटिवेटेड हो जाते हैं तब हमें लगता है हमें कुछ गाइडेंस की ज़रूरत है, या फिर कोई मोटिवेटेड पर्सन हमें अगर मोटिवेटेड कर पाए तो वो सब चीज़ के लिए सर बेस्ट है, मतलब विशाल सर बेस्ट है वो सब चीज़ के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सर के पास मैं जाता था, सर गाइड करते थे, मोटिवेट करते थे, और तभी मैं टाइम टेबल कभी कभी बना लेता था।
हम्म।
लेकिन वो टाइम टेबल मैं फॉलो करने की एक दो दिन कोशिश करता था, उसके बाद मैं फेल हो जाता था, वो अलग बात है।
<laughs> ये सब लोगों का प्रॉब्लम है, मतलब आप लोग भी हंस रहे हो, आप हंसिए मत। <laughs> ये सब लोगों का प्रॉब्लम है कि टाइम टेबल सिर्फ बनाना होता है और उसको फॉलो करना डिफिकल्ट होता है।
लेकिन कोशिश जरूर करता था।
एक्चुअल में मे बी ऐसे रीजंस होते हैं कि कभी-कभी क्या होता है कि हम हर दिन मोटिवेटेड नहीं रह सकते, हम हर दिन सेम चीज़ें रिपीटेडली सेम मेंटेन नहीं कर सकते, क्योंकि हमारे क्या होता है माइंड्स में अलग-अलग थॉट्स आते हैं।
Yes sir.
कभी ओवर थिंकिंग होता है, कभी नेगेटिविटी ज़्यादा बढ़ जाती है, कभी-कभी मतलब सिचुएशन चेंज हो जाती है, कभी कोई प्रॉब्लम आ जाते हैं, कभी हेल्थ खराब हो जाती है, या कभी जो हमारे फ्रेंड्स होते हैं वो मतलब बुला लेते हैं तो वहाँ पे टाइम चला जाता है।
Hmm
तो ये सारे प्रॉब्लम्स होते हैं कि जिससे टाइम टेबल जो है वो एज सच मैनेज नहीं होता। हाँ, बट मुझे ये पता है कि आपने ट्राई तो किया होगा कि मैं सारे सब्जेक्ट को टाइम टू टाइम रिवाइज करूं, आपने ट्राई ट्राई तो किया होगा कि आपने सारे टॉपिक को अच्छे से प्रिपेयर कर लूं, मतलब मैनेज तो करो कि जितना होता है उतना।
यस सर. यस सर, मैं कोशिश करता था कि मतलब जितना कंसिस्टेंट रह पाऊँ, जितना मतलब मैं डेली बेसिस पे काम कर पाऊँ, बैकलॉग नहीं रहे, ये मैं कोशिश करता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
जितना हो पाए करता था। अगर एक आधा दिन मेरा नहीं भी हो पाए तो नेक्स्ट ऐसा एक दिन आता था जिसमें आप छः सात घंटे के बजाय बारह घंटे पढ़ के वो रिकवर हो जाता था।
हम्म।
तो लेकिन वो बीच में ब्रेक दे देना, बहुत ज़्यादा टाइम गैप हो जाना, ये बहुत मतलब दिक्कत देता है।
हम्म बहुत दिक्कत देता है और ये सबके साथ होता है।
यस। हाँ सर, ये सब नॉर्मल है ये।
तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि मुझे बहुत सारे स्टूडेंट भी पूछते हैं कि सर हमें बहुत डिमोटिवेशन आता है, बहुत बार हमारा इतना निगेटिविटी बढ़ जाता है कि हमारा ध्यान ही नहीं रहता पढ़ाई पे। क्या आपको भी कभी डिमोटिवेशन आया है, डिमोटिवेशन पढ़ाई करते समय?
हाँ सर, मुझे तो बहुत बार डीमोटिवेशन आता था। डीमोटिवेशन तो एक मतलब नॉर्मल आता ही है सबको, मतलब हफ्ते में एक बार तो मुझे डीमोटिवेशन आ ही जाता था।
अच्छा।
तो मैं सर के पास ही जाता था डीमोटिवेशन लेकर, और सर जैसे डिफ्यूशन चलता है ना, वैसे तरीके से हाई कंसंट्रेशन में लो कंसंट्रेशन तक आ जाता है चीज़ें, तो वैसे सर भी हमें मोटिवेटेड कर देते थे।
हाँ।
वो मोटिवेशन से हमारा एक हफ्ता आराम से चल जाता था। उसके बाद फिर से हम सर के पास जाते थे।
हाँ। यस। और आ, सबसे फर्स्ट की देखिए डिमोटिवेशन या नेगेटिव थॉट्स आना या आपको कभी कभी मायूस लगना, कभी कभी पॉजिटिविटी कम होना, ये नेचुरल है, ये सबके लाइफ में होता है। और दिन में भी आपको एक दो बार तो डिमोटिवेशन आता है, कभी कभी आपको ऐसा मतलब वीक महसूस होता है या नेगेटिव थॉट्स आते हैं, तो वो नेचुरल है। उसके ऊपर कभी भी ज़्यादा डिमोटिवेशन को या नेगेटिव थॉट्स को अपने ऊपर हावी होने नहीं देना है। बस वो एक स्किल होता है कि आप अपने खुद को कितना पॉजिटिव रखते हो।
हम्म।
अब ऐसा बोलते हैं कि पंख को खोल दे, मतलब पंखों को खोल दे, जमाना सिर्फ उड़ान देखता है। तो आपने जब प्रिपरेशन किया था तो प्रिपरेशन करते समय क्या आपने जब भी प्रिपरेशन किया तो सेल्फ एनालिसिस किया था क्या? जैसे बहुत सारे स्टूडेंट सेल्फ एनालिसिस के लिए संडे टेस्ट देते हैं, ऑनलाइन टेस्ट देते हैं, मॉक टेस्ट देते हैं, तो क्या आपने अपने प्रिपरेशन को एनालिसिस किया था क्या, और वो कैसे किया था?
हम्म। वो हमारे इधर संडे टेस्ट मतलब देता था जब संडे टेस्ट देकर वो सेल्फ एनालिसिस एक होता था कि मुझे कितना आ रहा है, मैं कितना स्कोर कर पा रहा हूँ, पार्ट सी में, बी में और ए में मेरा कितना करेक्ट या रॉन्ग जा रहा है, उसके अकॉर्डिंग मैं नेक्स्ट हफ्ते में वो इम्प्रूव करने की कोशिश करता था और कैसे और time management में बेटर कर पाऊँ या वो वो पार्ट मैं कितना जल्दी और कर पाऊँ या फिर क्वेश्चन रीडिंग कितना जल्दी हो पाए, ये कोशिश करता था मैं।
हाँ। हम्म। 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 अच्छा, ये कोशिश करते थे।
हाँ सर।
और मतलब जब भी कभी आप मतलब अच्छे से अगर सब्जेक्ट को समझ ले, अगर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर ले, तो फिर धीरे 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 वो जो है वो आपका वो मतलब प्रिपरेशन होना स्टार्ट हो जाता है, और फिर बाद में आपको समझ में आ जाता है कि मैं और कितना अच्छे से बेटर कर सकता हूँ, और फिर आप और अच्छे से इफिशिएंटली अगर प्रिपरेशन करते हो तो आपको हर टॉपिक को समझ में आता है।
हम्म। हाँ सर।
तो ये बहुत अच्छी स्ट्रेटजी भी है कि खुद को एनालिसिस करो, सेल्फ एनालिसिस।
हम्म।
जैसे यहाँ पे संडे टेस्ट होते हैं, तो आपको क्या आपके सक्सेस में जो आपको जेआरएफ क्वालिफाई हुआ है, क्या संडे टेस्ट का उसमें कोई रोल है?
हाँ सर।
क्या आपको लगता है कि उससे आपको बेनिफिट मिला?
हाँ सर।
या मॉक टेस्ट यहाँ पे जो हुए थे, क्या उससे आपको बेनिफिट मिला?
हाँ सर, संडे टेस्ट और मॉक टेस्ट का मतलब बहुत इंपॉर्टेंट रोल है सिलेक्शन में, क्योंकि उससे हमें पता चलता है हमारा time management कैसा है, हम सी, बी और ए पार्ट कैसे कर पाते हैं वो हमें पता चलता है, और वो पार्ट में कितना कितना पार्ट में कौन सा टाइम दे पा रहा हूँ ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रहता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये पता चला था मुझे उसके बाद।
हम्म। और अ, सबसे इम्पोर्टेंट कि अ, जो हम बोलते हैं कि जब आप खुद के ऊपर विश्वास रखते हो तो आधी लड़ाई आप वहां पे ही जीत जाते हो, ऐसा बोलते हैं। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स का बहुत बार ऐसा हमने देखा है, या बहुत सारे स्टूडेंट हम देखते भी है कि हमें डाउट्स भी पूछते हैं, तो उनका खुद के ऊपर विश्वास कम हो जाता है और प्रिपरेशन करते समय उनको हमेशा लगता है कि मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। ये डाउट तो हमेशा रहता है कि मेरा exam कैसा जाएगा, मेरा रिजल्ट क्या आएगा।
हम्म हम्म।
तो क्या ये डर जो है, ये फेल्योर का डर जो है, क्या वो आपको भी कभी आया था?
यस सर, वो ये तो नेचुरल फेनोमेना है, ये मुझे भी आया था, बहुत बार आया था।
हम्म।
लास्ट तक मुझे लगता था, यानी कि मतलब exam देने के बाद तक मुझे लगा कि मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, तो ये तो नॉर्मल है।
यस। हम्म।
लेकिन बाद में मुझे अब लगता है कि ठीक है, ये भी ज़रूरी था सिलेक्शन होने के लिए, क्योंकि ये नहीं होता तो मैं पढ़ाई नहीं करता सीरियसली।
हाँ, तो मतलब बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो ये सोचते हैं कि क्या ये मुझे ही लगता है क्या, कि ये मेरे साथ ही हो रहा है क्या, कि मुझे ही डर लग रहा है, फेल्योर का डर कि मेरा क्या होगा।
नहीं नहीं, ये सबको लगता है, ये नेचुरल है।
और अगर ये भी तो होता है ना कि अगर मेरा फेल्योर अगर होगा तो फिर मुझे लोग क्या कहेंगे, हाँ क्या कहेंगे लोग, ये तो सबसे बड़ा रोग है और ये तो सबको है, मतलब ये नेचुरल है।
हम्म। हाँ।
तो देखिए ये इवन मतलब exam में क्वालिफाई हो गए, बहुत अच्छे से रैंक आया, बट फिर भी ये डर तो सबको ही लगता है कि exam कैसे होगा और Exam में रिजल्ट क्या रहेगा।
Yes sir.
ओके, और ऐसा कहते हैं ना कि जो मतलब लोग होते कि जो अपने कदमों की काबिलियत पर विश्वास रखते, अक्सर मंजिल में वही पहुंचते। तो आपको खुद के ऊपर बिलीव करना है और आगे बढ़ना है, अपने कदमों के ऊपर काबिलियत पे भरोसा करना है। जितना आप ज्यादा खुद के ऊपर भरोसा करोगे उतना आसान हो जाता है और उतना आप जल्दी सक्सेस को रीच कर जाते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि time management, और Time management exam में भी इंपॉर्टेंट होता है और स्टडी में भी इंपॉर्टेंट होता है।
Yes sir.
आप हमें ये बताइए कि डेली का क्लासरूम सेशन करके, लेक्चर्स को अटेंड करके आप time management कैसे करते थे? क्योंकि सबसे डिफिकल्ट टास्क है ये, क्योंकि हमने सुना है कि IFS में तीन तीन घंटे के क्लासेस होते हैं, मतलब हर एक लेक्चर्स अगर हो तो अराउंड सिक्स आवर्स तो क्लासरूम में जाता है।
हम्म। यस।
तो फिर सिक्स आवर्स जाने के बाद क्या आपने आप में उतनी एनर्जी बचती थी कि जिससे आप घर पे भी प्रिपरेशन करें?
हाँ, इसीलिए सर सिक्स आवर अगर रिगरस क्लास चले तो उसके बाद एक या दो घंटे का रेस्ट बहुत ज़रूरी होता है, और उसके बाद गुड फूड, ये तो इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता ही है।
हम्म। हम्म।
और उसके बाद आप फ्रेश होके और एक बार रिवीजन करने बैठो तो वो आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाता है, और वो अगर आप एक बार बोल लो या सामने वाले के समझाने की कोशिश करो तो और भी क्लियर हो जाता है।
हम्म। हम्म।
और थोड़ा बहुत क्वेश्चन अगर प्रैक्टिस कर ले वो तो चेरी ऑन द टॉप हो जाता है।
हम्म।
ये बहुत हेल्पफुल रहता है।
देखिए, तो बहुत सारे स्टूडेंट ने मुझे ये डाउट पूछा था, तो ये डाउट का आंसर यहाँ पे मिल गया कि सर हम अगर लेक्चर्स करते तो हमारे पास टाइम ही नहीं बचता, रिवीजन करने का टाइम नहीं बचता, प्रिपरेशन करने का टाइम नहीं बचता।
यस सर.
तो देखिए टाइम को मैनेज करना होता है और time management स्किल है कि अगर आप लेक्चर्स भी करते हो तो भी आप थोड़ा रेस्ट कर लो और फिर ब्रेन को आराम मिलने के बाद फिर दो घंटे दो घंटे के ऐसे गैप से आप क्या करो, एक बार लेक्चर्स रिवाइज करो और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो। तो आपने भी ऐसे ही किया था।
Yes sir. हाँ सर।
यस। और दूसरा एक और कंसेप्ट होता है कि जब पढ़ाई करते तो डाउट्स तो आते हैं, सारे टॉपिक्स में कुछ ना कुछ ऐसा होता है कि जो हमें समझ में भी नहीं आया, थोड़ा डाउटफुल है, तो आप उन डाउट्स को कैसे क्लियर करते हो?
हम्म।
मैं तो मेरा जिस टॉपिक में जो डाउट आता था तो मैं उन सर के पास जाता था डाउट क्लियर करने के लिए।
हम्म। हम्म।
जैसे डेप बायो या सेल सिग्नलिंग, इम्यूनोलॉजी, ये सब का डाउट आता था तो मैं विशाल सर के पास जाता था।
हम्म।
और भी बहुत सारा डाउट आता था तो तब मैं सर के पास जाता था।
हम्म। हम्म।
वो सर अच्छे से क्लियर कर देते थे।
यस। हम्म।
सर के जितना भी क्लास हो, जितना भी प्रेशर रहे, सर वो डाउट अच्छे से क्लियर कर देते थे।
हम्म।
उसके बाद बायोकेमिस्ट्री या जेनेटिक्स का अगर डाउट हो तो केसी सर के पास जाता था।
हम्म। हाँ।
और अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर ना हो तो केसी सर आपको मतलब डांट देते थे, लेकिन बहुत बढ़िया तरीके से डाउट क्लियर होता था।
डांट देते थे। <laughs> हाँ।
और वो कंसेप्ट हमेशा याद रहता था कि मेरा इसी पॉइंट पे डाउट आया था और ये पॉइंट मेरा क्लियर हुआ है, तो वो पॉइंट हमेशा याद रहता था और कभी भी गलती नहीं होता था।
हाँ।
और बाकी कोई भी टॉपिक सेल बायोलॉजी या अप्लाइड बायोलॉजी, ये सब में जब डाउट आता था तो प्रांशु सर क्लियर कर देते थे।
हम्म।
और प्रांशु सर का एक कॉमन स्टोरी होता था कि वो कैसे आए हैं, क्या है, वो स्टोरी तो हमेशा ही सुनाते थे सर, लेकिन अच्छे से क्लियर कर देते थे।
हाँ। <laughs> हम्म।
तो तीनों सर बहुत हेल्पफुल थे मतलब।
हम्म।
और इकोलॉजी और इवोल्यूशन में कुछ डाउट हुआ तो वो राकेश सर क्लियर कर देते थे।
हम्म।
बहुत हेल्पफुल थे सर लोग।
तो अ, सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कि अगर हम अ, ये जानना चाहिए कि सपोज हर टॉपिक्स में आपको कुछ फेवरेट आता है और आपके कुछ डिफिकल्ट पॉइंट्स होते हैं और आपको फेवरेट है जो आपको मतलब बहुत अच्छे से आता है, तो ऐसे कौन से टॉपिक बने कि जो आपको मतलब आपके अभी बहुत फेवरेट बने, कि जो आपको बहुत अच्छे से लर्न हुए, अंडरस्टैंड हुए, आपने एंजॉय किए, तो ऐसे कौन से कौन से टॉपिक्स है?
हम्म। हम्म। ऐसे टॉपिक्स में तो बहुत सारे आते हैं, molecular biology, developmental biology, cell signalling, ये सब मेरा बहुत फेवरेट टॉपिक है।
अच्छा। wow. हाँ। हाँ।
तो या मेरा तो रिसर्च में भी इंटरेस्ट है कि डेवलपमेंटल बायोलॉजी में हो पाए कि मैं देख पाऊँ कौन सा स्टेज कैसा डेवलप हो रहा है, ये मेरा बहुत इंटरेस्ट है इसमें।
हाँ। <laughs> तो और अ, ऐसे कौन से टॉपिक आपको पहले बहुत डिफिकल्ट लगते थे और अभी IFS में आपने पढ़ने के बाद आपको बहुत सिंपल लगने लगे?
हम्म। जैसे sir methods in biology, genetics और बायोकेमिस्ट्री, ये तीनों टॉपिक मुझे बहुत डिफिकल्ट पहले लगते थे, ये पढ़ाई कभी नहीं किया था।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और जेनेटिक्स में भी मतलब प्रोबेबिलिटी कैसे काम आता है ये तो मैंने कभी भी समझ नहीं आता है, इलेवन ट्वेल्व में भी समझ में नहीं आता।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये इधर आके इतना सिंपल लगा, इतना इजीली क्लियर हो गया कि जेनेटिक्स का प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाता था, बायोस्टैट में भी हेल्प हो जाता था, बायोकेमिस्ट्री अच्छे से समझ में आ गया मुझे, बहुत हेल्पफुल रहा मेरे लिए ये सब।
अच्छा। हम्म। हम्म। अरे वाह वाह। तो मतलब आपको अभी कॉन्फिडेंस आ चुका है कि अलग-अलग टॉपिक्स, क्योंकि पहले मैं भी बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते कि जो पहले सारे टॉपिक नहीं पढ़ते, तेरह के तेरह यूनिट्स।
हाँ सर। हम्म।
तो आपने कितने यूनिट्स प्रिपेयर की थी जब आपने ये CSIR exams qualify किया?
मेरा तो ग्यारह यूनिट प्रिपेयर हो पाए थे, उसमें से एनिमल फिजियोलॉजी और डाइवर्सिटी मेरा छूट गया था।
अच्छा। अच्छा तो अब आप क्या सजेस्ट करोगे कि ये जो स्टूडेंट जो CSIR exam दिसंबर के CSIR exam को प्रिपेयर करे तो इन्होंने कितने यूनिट्स को प्रिपेयर करना चाहिए?
हाँ। हम्म। देखो बेस्ट अगर होगा आप तेरह की तेरह यूनिट प्रिपेयर कर पाओ तो ये सबसे बेस्ट रहता है।
हम्म।
और आपको तब एक सेल्फ कॉन्फिडेंस भी आता है कि आप क्वेश्चन अच्छे से अटेंड कर पाओ।
हम्म। हम्म।
और अभी के टाइम पे तो पंच करके अप्लाइड क्वेश्चंस बहुत सारे आते हैं, तो इसके लिए सब यूनिट क्लियर होना या बेसिक्स क्लियर होना बहुत ज़रूरी होता है।
हम्म। हम्म।
तो तेरह यूनिट कोई कर पाए तो वो बेस्ट है। बाकी अगर नहीं हो पाए, उससे टाइम का थोड़ा कमी रह गया, तो दस से ग्यारह यूनिट अभी के टाइम पे मिनिमम क्लियर करना ज़रूरी हो गया।
हम्म। हम्म। हाँ तो देखिए हम जैसे बोलते हैं ना कि आपको सारे यूनिट्स करना चाहिए क्योंकि सारे यूनिट से आपके सारे टॉपिक लिंक हो जाएंगे, सारे यूनिट से सारे बेसिक कंसेप्ट भी क्लियर हो जाएंगे और आपको क्वेश्चंस भी समझ में आएंगे।
यस।
फिर भी मतलब जितना आप कर सकते हो, मतलब सारे यूनिट्स करना या सभी टॉपिक को हंड्रेड परसेंट करना, it is not possible, ये मतलब आ, किसी के भी मतलब बस की बात नहीं है। बट फिर भी अगर जितना आप ट्राई करोगे, जितना आप अपना बेस्ट दोगे, उतना अच्छा है, उतना उनका सिलेक्शन आसान हो जाएगा।
हम्म।
और आ, बहुत बार स्टूडेंट एक क्वेश्चन पूछते हैं मुझे कि ऐसा कहते हैं ना कि परिस्थितियां कभी कभी इतनी भी कठोर हो जाती है, इतनी डिफिकल्ट हो जाती है कि वो हमें तोड़ देती है अंदर से, पूरा हम डिमोटिवेट हो जाते हैं, पूरा डिप्रेस हो जाते हैं।
हम्म।
बट वही परिस्थितियां जो होती है वो आपको अंदर से मजबूत भी बनाती है। तो आप हमें ये बताइए कि आपने जब प्रिपरेशन किया तब क्या आपको भी कभी ऐसी परिस्थिति आई थी कि जहां पे आपको बहुत डिमोटिवेट फील हुआ, बहुत डिप्रेस्ड फील हुआ, ऐसा लगा कि अब मेरे से नहीं होगा, अब मेरे कंट्रोल में नहीं रहा बहुत सारी चीजें और मैं अभी मतलब पढ़ाई भी छूट रही है हाथ से और कुछ हो नहीं पा रहा, तो क्या आपके भी मतलब जब प्रिपरेशन करे थे तो ऐसे डिफिकल्ट सिचुएशंस आए थे?
हम्म। हम्म। यस सर, ऐसा तो सिचुएशन मेरा भी आया था।
हाँ।
पहले दो महीने मेरा प्रिपरेशन अच्छे से हुआ था, फिर उसके बाद मेरा थोड़ा हेल्थ इश्यूज आ गए थे, तो मैं मेंटली भी थोड़ा ये हो गया था, वीक हो गया था।
हम्म। हम्म।
तो उसके बाद वो चीज़ मुझे रिकवर करने में वो दो महीना लगे, वो दो महीना मेरा कम्प्लीटली वेस्ट गया।
हम्म। हम्म।
तो लास्ट के जब दो महीने बचा था मैंने फिर से स्टार्ट किया, फिर से मैंने मेहनत करना शुरू किया और ग्यारह यूनिट मैंने फिर रिवाइज़ कर पाया था।
हम्म। हम्म।
लास्ट के दो यूनिट छूट गया था टाइम के कारण, लेकिन मैंने ग्यारह यूनिट लगभग अच्छे से किया था।
हम्म।
कुछ कुछ सब टॉपिक्स हो सकते छूट जाए, लेकिन कोशिश किया था मैंने पूरा।
हम्म। हाँ तो देखिए सबसे इम्पोर्टेंट बात है, मुझे ये बात बहुत अच्छी लगी कि कोशिश करना, मतलब देखिए परिस्थितियां हमारे हाथ में कभी कभी नहीं होती क्योंकि वो बाहर के सिचुएशन है, एनवायरमेंटल कंडीशन हमेशा चेंज होते रहते हमारे लाइफ में।
यस।
क्योंकि हमने ऐसा सुना है कि देखो आपके लाइफ में जो प्रॉब्लम्स आते वो आपको कभी स्टॉप नहीं करते, आपके लाइफ में जो लोग आते वो आपको कभी स्टॉप नहीं करते, या आपके लाइफ में जो ऑब्स्टेकल्स आते वो आपको आपको कभी स्टॉप नहीं करते।
हम्म।
बट सबसे ज्यादा आपको स्टॉप कौन करने वाला है तो आप खुद होते हो।
Yes sir.
तो जब आप खुद ही क्विट करना चाहते हो या आप खुद ही स्टॉप कर देते हो खुद को, तब आपकी प्रोग्रेस जो है वो स्टॉप हो जाती है। तो इसलिए हमें खुद कभी भी अपने सक्सेस के बीच में नहीं आना चाहिए, हमें हमेशा ओपन अप रहना चाहिए।
हम्म। Yes sir.
और अगर प्रॉब्लम्स आते, जैसे सपोज कि आपको लाइफ में प्रॉब्लम हो रहा है, आपको लाइफ में कोई परेशानी है, एंड सपोज आपको पता चला कि ये परेशानी मेरे से नहीं हो रही है सॉल्व, तो आप क्या करते थे?
तो अगर मुझे लगता था मेरा परेशानी सॉल्व नहीं हो रहा है तो पर्सनल लेवल पे भी मैं बहुत जनों से बात करता था। मुझे लगता था मैं जिससे शेयर करना चाहिए वो शेयर करता था।
हम्म। यस।
मेनली मेरा गाइड मेंटर जैसे सर थे तो सर को मैं शेयर करता था चीज़ें, और भी मम्मी पापा को भी कभी कभी शेयर कर लेता था।
हम्म।
मतलब जिसको लगे कि शेयर करने से आपका चीज़ें सही हो या अच्छा लगे तो आपको शेयर कर लेना चाहिए, वो रोक के रखना नहीं चाहिए।
हाँ, तो देखिए ये आपके मतलब जो सबसे मेजर जो भी प्रॉब्लम था ना आपके लाइफ का, उसका आंसर ये है कि जब आपको कोई परेशानी आ रही है, चाहे वो पढ़ाई से रिलेटेड है, चाहे वो रिवीजन से रिलेटेड है, चाहे क्वेश्चन प्रैक्टिस से रिलेटेड है, चाहे एग्जाम से रिलेटेड है, तो आप पूछिए।
यस
आपके पास आपके मेंटर है, आपके पास टीचर्स है, मम्मी पापा है, तो जितना आप पूछोगे उतना आपकी वो परेशानी हल हो जाती है।
यस सर.
और दूसरा, आप एक बार माइंड क्लियर कर लेते हो, आपके माइंड में से वो चली जाती है ना, तो फिर आप फ्री हो जाते हो।
हम्म।
तो इसलिए ये हमेशा याद रखिए, आप बहुत सारे स्टूडेंट हैं कि जो घर बैठ के प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो उनको भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं, तो वो भी अगर इसी तरह से अगर अपने प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे, पूछ कर, हेल्प लेकर, तो आपका प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा और आपको एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि हाँ अब कोई टेंशन नहीं।
Free हम्म। Yes sir.
सबसे इंपॉर्टेंट कि ऐसा होता है कि ऐसा बोलते हैं कि मैदान में हारा हुआ इंसान तो जीत सकता है, कभी भी जीत सकता है, लेकिन मन से हारा हुआ इंसान कभी भी जीत नहीं सकता।
हम्म।
इसलिए मन को हमेशा पॉजिटिव रखना है, मन से मन को हमेशा मोटिवेटेड रखना है।
हम्म।
तो आप अपने माइंड को कैसे मोटिवेट रखते थे? क्योंकि एग्जाम्स का प्रिपरेशन करना बहुत टफ होता है, कंसिस्टेंसी को मेंटेन करना टफ होता है।
हम्म।
टाइम टेबल तो आपने पहले ही बताया कि टाइम टेबल तो सिर्फ बनाया था, वो तो मैनेज नहीं हुआ।
फॉलो नहीं हो पाता।
तो, <laughs> तो आपने खुद को मोटिवेट कैसे रखा?
मैं एक हफ्ते में मोटिवेटेड रखने की खुद को कोशिश करता था बहुत, लेकिन हफ्ते का संडे आते आते मेरा मोटिवेशन ख़त्म हो जाता था।
हाँ।
तो मैं सर के पास जाता था, मेनली विशाल सर के पास जाता था, तो मोटिवेशन के जब जितना ज़रूरत होता था उतना डोज सर दे देते थे, तो उससे मुझे बहुत हेल्प होता था।
हम्म।
तो एक हफ्ता दो हफ्ता उससे चल जाता था। तो फिर से अगर कभी डिमोटिवेटेड या कुछ प्रॉब्लम या कुछ इश्यूज, कभी डाउट, ये सब फेस किया जब, तब मैंने सर को वो सब बताया, तो वो सॉल्व हो जाता था।
हाँ।
मेंटली क्लियर रहना इस फेज में बहुत ज़रूरी होता है।
यस और जैसे कि आप भी हमेशा ही, क्योंकि हमेशा आपको जब आप पॉजिटिव रहोगे, मोटिवेटेड रहोगे तो पढ़ाई बहुत अच्छी होती है।
यस सर।
और ऐसा भी कभी कभी होता है कि कभी भी एक एक दो दो दिन पढ़ाई नहीं होती।
हम्म।
ऐसा भी होता है कि पढ़ाई कभी दिन बहुत अच्छी होगी, कभी बहुत मतलब नहीं होगी। तो ये सारे फेजेस नॉर्मल है, ये नेचुरल है, तो इसलिए उसको कभी लोड नहीं लेना है। ज़्यादा पढ़ाई हुई तो ज़्यादा खुश नहीं होना है, और पढ़ाई नहीं हुई तो ऐसा नहीं कि रोने में ही दो दिन निकाल दे कि अब दो दिन पढ़ाई नहीं हुई, तो ऐसा नहीं करना है, क्योंकि कभी पढ़ाई होगी कभी नहीं होगी। तो हमेशा ये मान के चलना है कि जितना होती है उतना करनी है।
हम्म।
अब मेरा एक क्वेश्चन है कि अब बहुत सारे स्टूडेंट दिसंबर के CSIR exam को प्रिपेयर कर रहे हैं और बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रिपेयर करते समय बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं, डाउट्स आते हैं। तो उसमें से एक डाउट ये है कि इस एग्जाम्स को प्रिपेयर करते समय उनको क्या स्ट्रेटजी यूज करनी चाहिए कि जिससे उनको फायदा होगा, जो आपको लगता है।
हम्म।
तो प्लीज आप स्टूडेंट्स को गाइड कीजिए कि उन्होंने किस तरह से प्रिपरेशन करना चाहिए तो उनको बेनिफिट होगा और उनका भी एग्जाम में उनको भी सक्सेस मिलेगा।
हम्म। तो अभी जिस टाइप का अप्लाइड क्वेश्चंस आ रहा है एग्जाम्स में, तो उसके अकॉर्डिंग सिर्फ नोट रिवीजन ये तो मतलब परफेक्ट नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो उसके लिए अप्लाइड क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है कि कौन से टॉपिक से कैसा टाइप का क्वेश्चंस बनता है, ये अगर आपको पहले से पता है तो आपको एक क्लियरेंस रहेगा, सेल्फ कॉन्फिडेंस रहेगा, तो उसके अकॉर्डिंग आप परफॉर्म कर पाओगे।
हम्म। यस। हम्म।
तो इसीलिए अप्लाइड क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना, ब्रेन को हमेशा थोड़ा स्ट्रेस में रखना, तो ये सब बहुत हेल्पफुल होता है।
हम्म।
मतलब तीन घंटा कैसे परफॉर्म कर रहे हो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता
यस, ये बहुत अच्छी बात बोली कि आपको अभी जो एग्जाम में क्वेश्चंस आ रहे हैं, अप्लाइड क्वेश्चंस आ रहे हैं या बहुत सारे इंफॉर्मेटिव क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो उनके आपको प्रैक्टिस करके उनको प्रिपेयर करना चाहिए।
है। यस सर।
दूसरा, खुद को अप्लाइड वे से सोचने की आदत डालनी पड़ेगी क्या इस टाइप के क्वेश्चंस में हमें क्या-क्या नॉलेज रिक्वायर्ड है, क्या-क्या इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड है और मुझे किस तरह से पढ़ाई करनी चाहिए जिससे वो मैं इंफॉर्मेशन को एक्वायर कर सकता हूँ।
हम्म।
अब सबसे मतलब इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कि आपने रिविजन्स कैसे किए थे, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट का एक क्वेश्चन होता है कि सर रिवीजन कैसे करें, रिवीजन मैनेज नहीं हो पा रहा है, इतने सारे टॉपिक्स है, थर्टीन टॉपिक्स है विथ एप्टीट्यूड है, तो रिवीजन को कैसे मैनेज किया जाए।
हम्म।
रिवीजन को कि अगर नोट से कोई करना चाहे अभी के टाइम पे तो वो ठीक है, उनके लिए सही है, लेकिन कंसेप्ट अगर बिल्ड होना चाहिए ना, कंसेप्ट बिल्ड होना बहुत ज़रूरी होता है।
हम्म। हाँ।
तो कंसेप्ट अगर बिल्ड हो जाए, वो उस मेमोरी को पूरा रिकैप्चुलेट कर पाए कि कैसे कैसे ये चीज़ हुआ है, कैसे वो इमेजिनरी उसके सामने अगर आए हो, तो वो बहुत सही रहता है उसके लिए।
हम्म। हम्म। यस।
और अप्लाइड क्वेश्चन प्रैक्टिस करे, वो ऐसे ब्रेन को थिंक करने में हेल्प करे कि अप्लाइड क्वेश्चंस आ रहा है, एक्सपेरिमेंटल क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करें, ये बहुत है।
हम्म। तो एक्सपेरिमेंटल क्वेश्चंस को सॉल्व करने की आदत डालिए, अप्लाइड क्वेश्चंस को देखिए।
यस।
इस वाले एग्जाम्स में जैसे हम एग्जाम्स का पेपर का पैटर्न भी देखें तो भी मॉडरेट लेवल का था, बहुत सारे क्वेश्चन सिंपल भी थे जो कि आप टारगेट कर सकते थे। अब दूसरा, बहुत सारे स्टूडेंट को एक प्रॉब्लम है कि उनकी एग्जाम में time management नहीं हो पाती।
हम्म।
एग्जाम में बहुत सारे स्टूडेंट का, जैसे आपने बोला कि आपका ये पार्ट का क्वेश्चन सॉल्व होने के लिए टाइम ही नहीं बचा, तो बहुत सारे स्टूडेंट को एग्जाम में time management का प्रॉब्लम आता है।
यस। हम्म।
तो अब इनको किस तरह से प्रैक्टिस करनी चाहिए ताकि एग्जाम में उनका time management अच्छा हो?
उनको इसके लिए तीन घंटे का मॉक देना या टेस्ट देना बहुत इम्पोर्टेंट है कि तीन घंटे का टेस्ट देकर पार्ट ए, बी और सी वो कैसे टाइम मैनेज कर रहा है, ये बहुत ज़रूरी होता है।
हम्म। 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 हम्म।
और किनका क्या चीज़ सही रहे कि पार्ट ए पहले करे या बी पहले करे या सी पहले करे, ये उनके अकॉर्डिंग है।
हम्म। हाँ।
जैसे ज़्यादा लोग प्रेफर करते हैं सी, उसके बाद बी, उसके बाद ए, तो ये जमे तो उनको सही है, लेकिन उसके बाद भी ए बी जो पहले करे सही रहता है।
हम्म। यस।
और time management सी को थोड़ा ज़्यादा टाइम देना चाहिए क्योंकि उसमें अप्लाइड क्वेश्चंस आता है, बी को थोड़ा मॉडरेट और ए को पंद्रह से बीस मिनट करे तो सही रहता है।
हम्म। हाँ, तो ये परफेक्ट, जैसे हमें केसी सर बताते स्ट्रेटजी सेशन में कि आपका मतलब सी पार्ट जो होता है वो सी पार्ट में अराउंड डेढ़ घंटे से दो घंटे के बीच में टाइम लगता है।
हम्म।
बी पार्ट में आपको forty to forty five minutes या फिफ्टी मिनट्स तक टाइम लग सकता है और ए पार्ट में ट्वेंटी मिनट्स। बट इम्पॉर्टेंट ये है कि time management करने के लिए आपको घर पे उस तीन घंटे के बीच में प्रिपरेशन करना चाहिए कि आपको वैसे मॉक टेस्ट दे के प्रिपेयर करो।
हम्म।
संडे के टेस्ट आपको बहुत हेल्प करते हैं। जैसे बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं कि सर संडे के टेस्ट एंड मॉक टेस्ट की वजह से हमें time management की आदत लग गई कि किस पेपर में किस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। तो आप संडे टेस्ट पेपर्स देके, आप मॉक टेस्ट देके, ऑनलाइन टेस्ट देके आप अपने time management को प्रैक्टिस कर सकते हैं, क्योंकि time management ये स्किल है, वो एक दिन में नहीं आएगा, वो आपको प्रैक्टिस से ही आएगा।
यस सर।
तो आपको प्रैक्टिस से ही करना पड़ेगा।
और जैसे हमें ऐसा लगता है कि बहुत सारे स्टूडेंट नोट्स प्रिपेयर करते हैं, शॉर्ट नोट्स प्रिपेयर करते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं। तो क्या आपने भी शॉर्ट नोट्स प्रिपेयर किए थे क्या?
नहीं सर, शॉर्ट नोट्स मेरा प्रिपेयर नहीं हो पाया था क्योंकि शॉर्ट नोट्स तो पहले बार रिवीजन के बाद बनना थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है।
हम्म।
दो तीन बार अगर किसी का रिवीजन हो जाए तब जाके शॉर्ट नोट बनता है, वो वो बहुत बेनिफिशियल होता है।
हम्म।
कोई अगर शॉर्ट नोट बना पाए तो लास्ट मोमेंट रिवीजन के लिए शॉर्ट नोट्स बहुत बेटर है।
हाँ। हम्म बहुत बेटर होता है।
हम्म।
तो मतलब बहुत सारे स्टूडेंट शॉर्ट नोट्स बनाते हैं तो उनको बेनिफिट है।
हाँ बेनिफिट है।
यस, तो मतलब शॉर्ट नोट्स बनाते हो तो आप अपने लैंग्वेज में अपने वे से उस कंसेप्ट को अंडरस्टैंड भी करते हो।
अंडरस्टैंड कर
स्मॉलेस्ट मतलब आ, कम से कम पेज में शॉर्ट नोट्स होते हैं तो जल्दी रिवीजन भी होती है।
कम टाइम में बहुत ज़्यादा रिवीजन हो जाता है।
हाँ, कम टाइम में रिवीजन होते हैं। और दूसरा बेनिफिट ये है कि एग्जाम के पहले अगर आप ये पढ़ोगे तो आपने लिखा हो तो आपको सब समझ में आता है, तो फास्ट रिवीजन होता है।
समझ पाया।
तो शॉर्ट नोट्स अगर बनाना चाहते हो तो आप बना सकते हैं।
यस।
उसके साथ बहुत बड़ा एक स्टूडेंट प्रॉब्लम बताते हैं मुझे कि क्वेश्चन प्रैक्टिस और क्वेश्चन प्रैक्टिस करते समय बहुत ज़्यादा टाइम लगता है।
हम्म।
बहुत सारे स्टूडेंट को क्वेश्चन प्रैक्टिस करना मतलब एक तकलीफ लगती है कि मतलब ये बहुत ज़्यादा मतलब तकलीफ है कि क्वेश्चन सॉल्व नहीं होते, क्वेश्चन समझ में नहीं आते, और क्वेश्चन प्रैक्टिस करने जाओ तो टाइम भी ज़्यादा लगता है और क्वेश्चन समझ में नहीं आता, एनालिसिस नहीं होता।
हम्म। हम्म।
तो क्या आपको भी क्वेश्चन प्रैक्टिस के टाइम करते समय आपको भी ये प्रॉब्लम आया था क्या?
हाँ, क्वेश्चन प्रैक्टिस करने समय ये सब मतलब दिक्कत तो आता है, लेकिन उससे पहले आप जिस मतलब टॉपिक का या कंसेप्ट का क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हो वो कंसेप्ट अगर एक बार पहले क्लियर कर लो या रिवाइज कर लो, उसके बाद आप वो सब क्वेश्चंस एक बार प्रैक्टिस कर लो, तब जाके आपका मतलब एक फुल एंड फाइनल ये उस कंसेप्ट का क्लियरेंस हो जाता है।
हम्म।
तो वो तब बहुत बेनिफिशियल होता है।
हम्म।
और हर एक टॉपिक से तो क्वेश्चंस कुछ ना कुछ गलत तो होंगे ही, ये तो नेचुरल है, तो इससे डिमोटिवेटेड होने का कोई मतलब नहीं है।
हाँ। हाँ, ये बात बहुत अच्छी लगी मुझे। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि हर एक टॉपिक से आपके कुछ ना कुछ क्वेश्चन गलत होंगे और उससे डीमोटिवेट नहीं होना है।
हाँ।
ये बहुत अच्छी बात है। और ये बहुत सारे स्टूडेंट मुझे बोलते हैं कि सर अगर क्वेश्चन गलत हुए तो हमें डिमोटिवेशन आता है, हमें क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए फिर मोटिवेशन ही नहीं रहता।
हम्म।
इवन बहुत बार मैंने देखा है कि संडे टेस्ट में अगर कम मार्क्स आते तो बच्चे संडे टेस्ट देना छोड़ देते। क्यों? क्योंकि कम मार्क्स आने के बाद बहुत ज़्यादा वीक फील होता है, बहुत लो फील होता है।
हम्म। हम्म।
तो इसीलिए ये हमेशा याद रखना है कि मार्क्स या मार्क्स वो इम्पोर्टेंट नहीं है, संडे टेस्ट हो या चाहे कोई और टेस्ट हो, Marks is not important, important is कि जो क्वेश्चन exam में आए क्या उनको मैं सॉल्व कर पा रहा हूँ क्या, और क्या मुझ में वो उतनी इंफॉर्मेशन या उतना नॉलेज है क्या कि जिससे उन क्वेश्चन को मैं टारगेट करूँ, उनको सॉल्व कर पाऊँ।
हम्म।
एंड इसीलिए जब आप ऐसे क्वेश्चन को फेस करते हो, चैलेंज करते हो और खुद को चैलेंज करते हो ऐसे क्वेश्चन से, तब एक्चुअल में आपको अपना नॉलेज समझ में आता है, तब आप खुद को एनालिसिस कर पाते हो।
हम्म।
तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए मैं बस आ, मतलब आ, अब इतना ही पूछना चाहूंगा कि अब स्टूडेंट्स को फाइनली क्या मतलब प्रिपरेशन करते समय फाइनल स्ट्रेटजीज क्या यूज करने चाहिए, विद इन वन और टू पॉइंट्स आप क्या बताओगे?
फाइनल स्ट्रेटजी तो यही है, पहले तो हेल्थ के ऊपर ध्यान देना चाहिए कि गुड फूड और छः से सात घंटा आठ घंटा मिनिमम उसको स्लीप की ज़रूरत है।
हाँ। हम्म।
और उसके बाद स्टडी के लिए छः से आठ घंटा बहुत इंपॉर्टेंट है और कंसिस्टेंट रहने का कोशिश करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
डिसिप्लिन, सेल्फ डिटर्मिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है और सेल्फ मोटिवेटेड रहने का कोशिश करना चाहिए और जितना चाहिए नेगेटिव पर्सन से दूर रहना, नेगेटिविटी से दूर रहना, ये बहुत अच्छा रहता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये सब करना चाहिए। और अभी के टाइम के लिए अप्लाइड क्वेश्चंस तो प्रैक्टिस करना ही चाहिए और क्वेश्चन सिलेक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट है।
वाह। हम्म।
जिस टाइप का क्वेश्चन आप सिलेक्ट करोगे उसके अकॉर्डिंग आपका
हाँ, ये बहुत अच्छी बातें बोली।
time management आता है।
मैं फिर से एक बार रिवाइज करता हूँ कि आपको गुड फूड मतलब बहुत अच्छा हेल्थी फूड लेना चाहिए, हेल्थी स्लीप लेनी चाहिए, क्योंकि हेल्थी स्लीप से डोपामाइन एंडोर्फिन बढ़ते, पॉजिटिविटी बढ़ते और नेगेटिविटी कम होती है।
हम्म। हम्म।
हमेशा पॉजिटिव रहने की कोशिश करनी चाहिए, खुद के ऊपर फोकस करना चाहिए। दूसरा, नेगेटिव लोगों से दूर रहना चाहिए। ये बहुत अच्छी बात बोली कि नेगेटिव लोगों से दूर जितना रहोगे उतना ज़्यादा सेल्फ मोटिवेटेड रहोगे, उतना ज़्यादा पॉजिटिव रहोगे। और दूसरा कि खुद के ऊपर बिलीव करो और प्रिपरेशन करना कंटिन्यू स्टार्ट करो। तो ये बहुत अच्छे स्ट्रेटजीज बताए और आप सब लोग ये स्ट्रेटजीज को अच्छे से यूज कीजिए। अब सबसे इम्पोर्टेंट, बहुत बार मतलब आ, हम देखते हैं ना कि ऐसा कहते हैं ना कि आ, मतलब जितना बड़ा सपना होगा उतना बड़ा संघर्ष भी होगा, और जितना बड़ा संघर्ष होगा उतनी बड़ी तकलीफ भी होगी, और जितनी बड़ी तकलीफ होती है उतनी बड़ी जीत होती है। तो आपको अगर जीतना है, आपको अगर सक्सेसफुल होना है, तो आपको बहुत संघर्ष करना पड़ेगा, आपको बहुत तकलीफें झेलनी पड़ेगी। और ये तकलीफें आपके लाइफ में रुकावट नहीं है, ऑब्स्टेकल्स नहीं है, वो तकलीफें आपको मजबूत करने के लिए आई है। Problems are not problems, problems are opportunities. अगर आप उनको समझते हो, अगर आप उनको अच्छे से एनालाइज करते हो, तो वो आपको कुछ सिखाने के लिए आए होते हैं, और उनसे आप अगर सीख जाते हो तो लाइफ में आप हमेशा के लिए उन चीजों से हमेशा के लिए मोटिवेट रहते हो, उसकी लर्निंग आपको लाइफ टाइम तक रहती है। जैसे आज तक जो हमने सीखा हुआ है वो आपके लाइफ टाइम तक रहेगा।
अब हम रैपिड फायर राउंड स्टार्ट करते।
यस सर
तो रैपिड फायर राउंड में मैं एक क्वेश्चन पूछूंगा, बस आपको जो आंसर है वन पॉइंट पॉइंटर्स में आंसर देने और विद इन थर्टी सेकेंड्स देने। ओके, तो स्टार्ट करें?
ठीक है सर। यस सर
यस, तो स्टार्ट करते रैपिड फायर राउंड। तो सबसे पहला क्वेश्चन कि Life Science में से सबसे डिफिकल्ट यूनिट कौन सा लगा?
सबसे डिफ़िकल्ट यूनिट थोड़ा बहुत तो बायोकेमिस्ट्री है, लेकिन वो केसी सर ने जैसे पढ़ा है बायोकेमिस्ट्री बहुत अच्छे से समझ में आया, उसका सब डाउट क्लियर हो गया।
हम्म, ओके, हम्म,
और ज़्यादा मैंने जो छोड़ दिया टॉपिक एनिमल फिजियोलॉजी और डाइवर्सिटी, ये थोड़ा मुझे डिफ़िकल्ट लगता है क्योंकि अभी ये पढ़ा नहीं मैंने अभी तक,
हम्म, हम्म, अच्छा, ओके, तो पढ़ा नहीं इसलिए डिफिकल्ट है।
डिफ़िकल्ट लगता है।
ओके, सबसे फेवरेट यूनिट?
सबसे फेवरेट यूनिट तो एक नहीं है, mol bio, cell signalling, dev bio, ये तीनों
हम्म, अच्छा, ये तीनों जो है वो सबसे फेवरेट है।
फेवरेट है। यस।
ओके, अच्छा, अ, क्या आपको टेस्ट देते समय, संडे टेस्ट या मॉक टेस्ट देते समय डर लगता था, या CSIR exams का अगर पेपर दिया डर लगा था?
हम्म। संडे टेस्ट देते समय कुछ कुछ टाइम डर लगता था, लेकिन वो तो हम लोग ओवरकम कर लेते थे।
हम्म, हम्म,
लेकिन CSIR exam में हाँ थोड़ा पैनिकनेस फील हुआ पहले, लेकिन और तो कोई अदर ऑप्शंस नहीं था, तो मुझे वो करना ही था, तो इसीलिए वो डर को बाद में ओवरकम कर लिया था।
हम्म, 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 अच्छा, और, अ, आपको सबसे मतलब, अ, जो हम बोलते हैं कि, अ, सबसे फेवरेट टीचर्स जो भी आपने अब, अ, इतने सारे टीचर से पढ़ा है आपने, तो सबसे फेवरेट टीचर?
हम्म। सबसे फेवरेट टीचर मैं, मतलब फेवरेट तो सभी है, तो विशाल सर में जैसे सारे फैकल्टी फेवरेट है, लेकिन मैं अगर बोलना चाहूँ फिर भी तो विशाल सर में सबसे जो मेन मुझे अच्छा लगता है वो हार्ड वर्किंग है, डेडिकेटेडनेस है, डिटरमाइंडनेस है, वो मुझे सबसे अच्छा लगता है।
हाँ, IFS के सारे फैकल्टी सारे फेवरेट है। हम्म, हाँ, हाँ, हम्म, हाँ, हम्म,
और प्रांशु सर का मतलब जैसा प्रेजेंस है और जैसे वो प्रेजेंट करता है, बोलने का उनका जैसा तरीका है, वो मुझे बहुत अच्छा लगता है।
हम्म, हाँ, हम्म, हम्म,
और केसी सर मतलब ओवरऑल जो ऑलराउंडर होता है ना, गॉड ऑफ Life Science, वो है केसी सर।
हाँ, yes, god of life science, हाँ,
मतलब वो आइडियल, मतलब आइडल जो बोलते हैं ना, वो मेन आइडल वो है।
हम्म, यस। तो आपके, हाँ, ये अगला क्वेश्चन था कि आपके आइडियल कौन है?
हम्म। हम्म।
यस, आइडियल।
तो मेरे आइडल मतलब एमएससी के थर्ड या फोर्थ सेम में मुझे जब पता चला CSIR NET Life Science का, तो मुझे फर्स्ट मैंने जो वीडियो देखा था वो केसी सर का था।
हम्म, हम्म,
तो मेरा तब से केसी सर से पढ़ना मतलब एक ड्रीम रहा, तो वो तो इसीलिए बहुत मतलब मुझे फैसिनेट करता है।
हम्म, हम्म,
और फिर मुझे आके पता चला Vishal sir, Pranshu sir, Rakesh sir, ये सब के बारे में, तो ये भी मतलब बहुत ज़्यादा मतलब फैसिनेटिंग है और हेल्पफुल रहे मेरे लिए।
हम्म, हाँ, ये तो यस। तो और आपको सबसे बोरिंग टॉपिक कौन सा लगा पढ़ने में?
सबसे बोरिंग टॉपिक अप्लाइड थोड़ा बहुत बोरिंग लगा, लेकिन हाँ, लेकिन उसमें उसमें से भी वो एग्रोबैक्टीरियम मुझे अच्छा ही लगा था।
अप्लाइड बायोलॉजी ओके
बाद बाकी जो टॉपिक्स थे अप्लाइड का वो थोड़ा मुझे ये लगा।
अच्छा अच्छा। हम्म नहीं अच्छा है। और आ, ये तो हुआ हमारा रैपिड फायर राउंड की जिसमें हमने बहुत सारे रैपिड क्वेश्चंस पूछ लिए। अब सबसे फ़र्स्ट कि अब इतने सारे मतलब exam हो गया तो अभी जैसे C S I R exam qualify हो चुका है तो C S I R exam qualify होने से पहले जो आप में कॉन्फिडेंस था और आज का जो कॉन्फिडेंस उसमें क्या चेंज आया है?
कॉन्फिडेंस तो ऑब्वियसली सर थोड़ा बूस्ट हुआ है।
अच्छा बूस्ट हुआ है मतलब exam क्वालिफाई होने के बाद एक कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है।
हाँ। हाँ, पहले लगता था कि मेरे पास कोई मतलब exam क्लियर नहीं है, कुछ नहीं है।
हम्म
अभी लगता है ठीक है, मेरे पास C S I J R F तो है, लेकिन अभी भी रुकना नहीं है, थोड़ा बहुत और भी इम्प्रूव करना है, क्योंकि नॉलेज तो मेरा सफिशिएंट है नहीं, तो वो थोड़ा और भी इम्प्रूव कर पाऊँ तो बेटर रहेगा।
हम्म, नहीं अच्छा है। यस तो नॉलेज तो हमेशा हमेशा लर्निंग करते रहना चाहिए और नॉलेज हमेशा एक्वायर करते रहना चाहिए।
वही सर।
तो ये सारे जो पॉइंट्स है अब हम अगर इसको मतलब आ, सारे पॉइंट्स को एक बार फिर से रिमाइंड करें और एक बार शॉर्ट में अगर सारे स्ट्रेटजीज को बताना चाहिए तो शॉर्ट में अगर हम इनको बताएँ कि स्टूडेंट्स ने अब इस सी एस I R exams में किस तरह से प्रिपरेशन करना चाहिए कि जिससे उनको जो है वो बहुत अच्छा उनका रिज़ल्ट आएगा और उनको भी सक्सेस मिलेगी। तो शॉर्ट में एक तो फ़र्स्ट कि जैसे Debaditya ने बताया कि एक तो अंडरस्टैंडिंग ऑफ़ कंसेप्ट कि कंसेप्ट लर्निंग एक प्योर करनी है, एक अच्छे से लर्न करना है कंसेप्ट को।
हम्म। ऐप हाँ सर।
दूसरा कंसेप्ट लर्न करने के बाद उसके अप्लाइड एप्लीकेशंस को सोचना है कि उस कंसेप्ट से कितने डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चंस बन सकते अप्लाइड क्वेश्चंस कितने बन सकते और उन क्वेश्चंस को आप कैसे क्रैक कर सकते हो।
हम्म। हम्म।
तीसरा कि डेली अपने कंसिस्टेंसी को मेंटेन करना, हेल्थ को मेंटेन करना और उसके साथ साथ नींद को भी मेंटेन करना। नींद को कभी कम नहीं करना है, नींद प्रॉपर होनी चाहिए और सबको मेंटेन करके हार्डवर्क <laughs> करना, ये सबसे इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
उसके बाद हर संडे तक संडे को या आपको खुद को हमेशा सेल्फ एनालिसिस करना, Self analysis by giving test, Sunday test देके, मॉक टेस्ट देके, ऑनलाइन टेस्ट देके सेल्फ एनालिसिस करना और खुद को जांचना और साथ साथ रिविजन्स को भी मेंटेन करना, क्वेश्चंस के प्रैक्टिस को भी मेंटेन करना।
हम्म। ये बहुत इम्पोर्टेंट।
डेली के कुछ ना कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते रहना ताकि सीएसआर में आपके एग्जाम्स में जो क्वेश्चन हो रहे हैं उसको आपको हमेशा सॉल्व करने के लिए एक हमेशा आपको माइंड पॉजिटिव रहे और स्किल्स आपके अंदर आ जाए। हाँ, एक और क्वेश्चन है कि सी पार्ट में सिलेक्शन ऑफ क्वेश्चंस कैसे करें?
हम्म सी पार्ट में तो पहले जो टेब्यूलर क्वेश्चंस है या फिर मैच मेकिंग क्वेश्चंस टाइप का है तो वो क्वेश्चंस अगर कोई ढूंढ के कर ले तो वो बहुत बेनिफिशियल रहता है, क्योंकि वो एकदम हाँ वो डायरेक्ट क्वेश्चंस होते हैं।
हम्म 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 हाँ, सिलेक्शन ऑफ क्वेश्चन में मैच द पेयर्स। हम्म
तो 25 में से अगर 6-7 भी वो क्वेश्चन बन जाए तो उसमें से एक स्ट्रेस रिलीज हो जाता है कि मुझे और 12 या 13 सही करूँ तो मेरे लिए एक अच्छा स्कोर का बैकअप बन जाएगा।
हम्म हाँ। हम्म हम्म
तो ये बहुत हेल्पफुल रहता है। और बारह या तेरह में से भी ऐसा क्वेश्चन सिलेक्ट करना है जो ज़्यादा लेंदी नहीं हो, जिसमें ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग ना हो, ज़्यादा अप्रोच बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स ना हो, सिंपल टाइप का हो, ऐसा सिलेक्शन से ऑलमोस्ट हो जाता है।
हम्म हम्म
पच्चीस में से बीस बाईस भी निकले तो एक अच्छा बेस बन जाता है, बाद बाकी तो बी और ए तो कर ही देता है।
हाँ। तो क्या सी पार्ट में 25 क्वेश्चन आना पॉसिबल है सबको कि सी पार्ट सी पार्ट में सीएसआर में 25 क्वेश्चन की आप सॉल्व कर सकते हो, सिलेक्ट कर सकते हो?
हाँ, कोई चाहे तो सी पार्ट में ट्वेंटी फाइव में से ट्वेंटी फाइव ऑब्वियसली कर सकता है, ये बहुत ज़्यादा हार्ड डिफिकल्ट तो नहीं है।
वाओ, ये तो बहुत अच्छी बात है कि सी पार्ट अगर 25 से 25 क्वेश्चन हो गए तो फिर तो फिर अच्छे से बहुत अच्छा सिलेक्शन होगा।
हम्म फिर तो सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता।
इसलिए सबसे इंपॉर्टेंट कि सिलेक्शन ऑफ क्वेश्चन पे फोकस कीजिए और सिलेक्शन ऑफ द क्वेश्चन ये क्वेश्चन प्रैक्टिस से आएगा।
हम्म
और आगे GATE exam आ रही है, डीबीटी एग्जाम आ रही है, तो उनके एग्जाम्स के प्रिपरेशन में क्या-क्या कर सकते हैं प्रैक्टिस, या किस तरह से आप strategy use कर सकते हैं?
तो CSIR के लिए जो जो strategy फॉलो करे कोई, वही strategy को कंटिन्यूअस रखे, क्योंकि CSIR एक सुप्रीम टाइप का एग्ज़ाम है।
हम्म हम्म हम्म
इसका अगर सिलेबस कोई कवर करे तो बाकी एग्ज़ाम का सिलेबस ऑलरेडी इसमें इंक्लूडेड है, तो वो भी कवर हो जाता है।
हम्म
बस कंसिस्टेंसी मेंटेन करना होता है और सेल्फ मोटिवेटेड रहे तो आराम से ये सब एग्ज़ाम भी अच्छे रैंक से क्वालिफाई हो जाएगा।
हाँ, तो सबसे इम्पोर्टेंट ये सारे जो थे आज का जो भी सेशन था हमारा, इस सेशन के सारे लर्निंग्स जो कि की लर्निंग्स ये Debaditya ने आपको दे दिए। एंड I hope कि इस जो भी हमारा CSIR NET Achievers का जो लाइव सेशन है, इस सेशंस में से आपको सारे जो भी आपके डाउट्स है उन डाउट्स के क्वेश्चन के आंसर मिले होंगे। फिर भी आपको जो भी और डाउट्स होंगे तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में पोस्ट कर सकते हैं। तो इस सेशन में हमने बहुत सारे CSIR NET या डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में किस तरह से प्रिपरेशन किया जाए, किस तरह से strategy यूज की जाए और आपको किस तरह से प्रिपरेशन करना है, ये सारे पॉइंट्स हमने डिस्कस किए। अब देखिए, ऐसा कहते हैं कि कल को आसान बनाने के लिए आपको आज कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। और ऐसा भी कहते हैं कि सपोज अगर आपको मैंगो चाहिए तो मैंगो चाहिए तो आप ज़्यादा से ज़्यादा मैंगो कब पा सकते थे, आपके पास कब आ सकते थे? तो आपके पास मैंगो तब आ सकते थे जब आप पीछे 20 साल पहले अगर मैंगो का ट्री प्लांट करते तो मैंगो का ट्री प्लांट करते तो आज बहुत सारे मैंगोज आपको मिलते।
हम्म।
बट सपोज इन फ्यूचर अगर आपको कुछ चाहिए, सपोज मैंगो चाहिए, तो आपको अगर पिछले 20 साल में नहीं किया तो फिर आज आप ट्री को प्लांट करो। मतलब शुरुआत जो है, अगर बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं कि जिन्होंने अभी भी नेक्स्ट exam की प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं की, उनको अभी भी नेक्स्ट exam की प्रिपरेशन करनी है, तो आज से ही स्टार्ट करें।
हम्म।
अगर आज ही आप मैंगो प्लांट करोगे तो आपको इन फ्यूचर बहुत सारे मैंगो मिल सकते हैं। इसलिए ट्राई हमेशा डेली बेसिस पे करना होता है। आज से शुरू करो, अगर नहीं हुआ है तो आज से करो, अगर कर रहे हो तो भी उसको कंटिन्यूअसली करते जाओ, कंसिस्टेंसी को मेंटेन करते जाओ, क्योंकि जितना ज़्यादा कंसिस्टेंसी होगी उतना सक्सेस जो है वो जल्दी मिलता है।
हम्म।
तो ये सेशन बहुत ही अच्छा रहा एंड आपसे मिलके बहुत खुशी हुई दे, और सबसे इम्पोर्टेंट कि बहुत सारे लर्निंग मिली, न्यू लर्निंग मिली।
Thank you thank you sir.
तो आप भी सब स्टूडेंट सारी लर्निंग लीजिए, और अगर आपको अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पोस्ट कर सकते हैं, या इस सेशन में आपको क्या-क्या नया सीखने को मिला, इस सेशन से आपको क्या-क्या न्यू इंफॉर्मेशन या नई लर्निंग्स मिली, आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। ये जो हमारा CSIR NET अचीवर्स का जो शो है, ये आपको कैसे लगा, ये भी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। So thank you so much, और thank you so much all कि इस सेशन को आपने देखा और आपने इससे बहुत सारी लर्निंग ली।
Thank you sir.
तो थैंक यू ऑल। तो मिलते हैं अगले सेशन में अगले अचीवर के साथ में। So thank you, thank you.
Thank you.